Good morning students. Welcome to online classes. Hope you all doing well these days. Stay safe, stay home. Now students, today I am going to explain chapter one भाषा, लिपि और व्याकरण। तो जैसा कि स्टूडेंट्स हमने प्रीवियस क्लासेस में इस पाठ का प्रश्नोत्तर का अध्ययन किया था। अब हम इस पाठ के आगे के अभ्यास के प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो स्टूडेंट जैसा कि हम देख रहे हैं, हमें रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। प्रश्न क है, गूँगे व्यक्ति ब्लैंक से बातें करते हैं। तो जैसा कि स्टूडेंट्स हमें पता है, गूँगे व्यक्ति सांकेतिक भाषा से बातें करते हैं, वो इशारे से बात करते हैं, संकेत से बातें करते हैं। ख, भाषा के ब्लैंक्स रूप होते हैं। तो भाषा के दो रूप होते हैं। ग, हमारी राष्ट्रभाषा ब्लैंक्स है। हमारी राष्ट्रभाषा क्या है स्टूडेंट्स? हमारी राष्ट्रभाषा हिंदी है, जैसा कि हमने फिल करके रखा है। ब्लैंक्स एक सीमित क्षेत्र तक ही बोली जाती है। तो बोली एक सीमित क्षेत्र तक ही बोली जाती है स्टूडेंट्स, तो हमने आंसर में बोली फिल करके रखा है। अंग, हमारे देश में ब्लैंक्स भाषाओं को मान्यता मिली है। तो हमारे देश में 22 भाषाओं को मान्यता मिली है स्टूडेंट्स। च, अपने विचारों को लिखकर दूसरों तक पहुंचाना भाषा का ब्लैंक्स रूप कहलाता है। तो स्टूडेंट जैसा कि पूछा जा रहा है, अपने विचारों को लिखकर दूसरों तक पहुंचाना भाषा का कौन सा रूप कहलाता है? तो वह भाषा का लिखित रूप कहलाता है। तो मैंने आंसर में लिखित पहले से भर के रखा है। सही मिलान कीजिए। जैसा कि स्टूडेंट्स हमें मिलान करना है। फर्स्ट मलयालम, मलयालम को हम किससे मैच करेंगे? हम केरल से मैच करेंगे। डोगरी व कश्मीरी, ये जम्मू और कश्मीर से मैच करेंगे। हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश को हम पहाड़ी से मैच करेंगे। हरियाणवी, हरियाणवी को हम हरियाणा से मैच करेंगे स्टूडेंट्स। पंजाबी, पंजाबी को हम पंजाब से मैच करेंगे। तो जैसा कि स्टूडेंट्स आने हमने चैप्टर वन कंप्लीट किया, आप इसे अपनी कॉपी में नोट डाउन करेंगे स्टूडेंट्स और याद करेंगे। Thank you students, have a nice day.